हेलो एवरीवन, मैं Gayatri, how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ मेथी के पराठे की रेसिपी। वैसे तो मेथी के पराठे सभी को बनाना आता है, लेकिन कई बार क्या होता है, मेथी स्टफ़ करते समय, बेलते समय मेथी जो है ना बाहर निकल जाती है और पराठा प्रॉपर तरीके से नहीं बन पाता, शेप अच्छे से नहीं आ पाता है। तो आज मैं आपको वही ट्रिक बताऊंगी किस तरह से आप मेथी का पराठा बनाएं ताकि आपका मेथी का पराठा अच्छा बने और जो स्टफिंग करो वो बाहर नहीं निकले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली है मेथी की सब्ज़ी, ये बनी हुई सब्ज़ी है और आलू काफ़ी अच्छे से पके हुए हैं इसमें। यहाँ पर थोड़ी सी मैंने रेड चिली पाउडर लिया है क्योंकि मेथी के पराठे बना रहे हैं और थोड़े तीखे होंगे तो ये अच्छे लगेंगे। यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा इसमें ऑयल है क्योंकि मेथी की सब्ज़ी में ऑयल रहता ही है। तो इस ऑयल को एब्जॉर्ब करने के लिए यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ बेसन। तो आप चाहो तो आटा भी मिक्स कर सकते हो, लेकिन जो बेसन का टेस्ट है ना वो काफ़ी अच्छा आता है, इसलिए मैंने इसमें बेसन ऐड करा है। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ थ्री या फोर टीस्पून के आसपास बेसन। तो ये हाफ़ के जी मेथी थी जिसमें मैंने दो बड़े साइज़ के आलू चॉप करके डाले थे और थोड़ा बहुत ही मैंने यूज़ में लिया होगा बची हुई मेथी के मैं पराठे बना रही हूँ। तो ये अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और ऐड कर लीजिएगा क्योंकि हमने इसमें बेसन ऐड करा है और ये स्टफिंग होगा आटे के अंदर, तो नमक थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, इसलिए आप नमक भी थोड़ा सा ऐड कर लीजिएगा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आलूओं को अच्छे से मैश कर लेंगे क्योंकि आलू रह जाएंगे तो आप किसी भी तरह से पराठे बनाओ वो फटेंगे ही। आलू अच्छे से मैश कर लिया है, ये काफ़ी अच्छे से एक जैसा हो चुका है मसाला, तो इसको एक साइड रख दिया है। और यहाँ पर मैंने आटा सान रखा था, गेहूँ का आटा है, नॉर्मल नमक डाल के और पानी के साथ में आटा साना है। तो बिल्कुल सॉफ्ट आटा तैयार करना है आपको, जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं ना, बस उस तरह से इसका आटा तैयार किया है मैंने। यहाँ देखिए बड़ा सा गोला ले लिया है मैंने। यहाँ पर मैं छोटी छोटी लोइयों के साथ नहीं बता रही हूँ आपको बनाना मेथी का पराठा। एक बड़ा सा गोला लिया है, इसको मैं बिल्कुल पतला बेल लूँगी। जितना आपसे पतला हो सके ना उतना आप पतला इसको बेल लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं इसको बेल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है और अब जो मैंने मेथी मैश करके रखी थी ना उसको हम स्टफ़ करेंगे। तो इस तरह से मैं इसको फैला लूँगी पूरी, जो रोटी बनाई है ना उसके ऊपर एक जैसा फैला लेंगे इसको, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं रखना है, बिल्कुल एक जैसा इसको फैलाना है, कोनों तक पे अच्छे से फैलाना है। ये देखिए इस तरह से मैंने फैलाया है। उसके बाद इसको मैं इस तरह से फोल्ड कर रही हूँ। तो बहुत ही इजी है, एक बार में आप बहुत सारे रोटियां बना सकते हैं। ऐसे नहीं छोटी छोटी रोटियां बनेंगी, आप जितने बड़े साइज़ के गोले चाहो ना कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं गोले कर लेती हूँ इसके मीडियम साइज़ के, जिस साइज़ के हम रोटी बनाते हैं उस साइज़ के। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके इसको गोले कर लिए हैं इस तरह से। बस अब कुछ नहीं करना है, एक एक गोला लेना है और रोटी की तरह इसको बेलना है। ये देखिए बहुत ही ईजी, आप यकीन मानिए, और इतने अच्छे बने थे ना, इतने क्रिस्पी बने थे ना, मतलब अंदर से सॉफ्ट ऊपर से क्रिस्पीपन, और एक भी आपका जो मेथी का रोटी या पराठा बना रहे हो ना बिल्कुल नहीं फटेगा। इसको आप पराठे का शेप भी दे सकते हो, चोकर भी बेल सकते हो। यहाँ पर मैंने इसको गोल बेला है। तो मुझे ये जो मुझे एकदम दिमाग में आया कि चलिए कुछ नया करते हैं, मेथी के पराठे साथ में कुछ नया बनाते हैं। तो ये मैंने आपके साथ शेयर करी है रेसिपी। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी, आप बना के ज़रूर देखिएगा, फिर मुझे बताइएगा कि कैसी बनी ये रेसिपी। और बहुत सी मतलब जल्दी रहती है और हम लोग को कभी मेथी के पराठे खाने रहते हैं ना तो बस हम इसी कारण नहीं बना पाते हैं कि वो फैल जाते हैं। तो देखिए इस ट्रिक से आप बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे बनेंगे और फटाफट बन के तैयार हो जाएंगे। इकट्ठे आप बना के रख भी सकते हो और फिर आराम से उन्हें आप तलिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने इकट्ठे बना लिए हैं एक साथ और मैं सभी बना के रख लेती हूँ। इसी तरह से जिस तरह से मैंने रोटी बेली है ना, उस तरह से आप छोटे छोटे गोले करके आप पूड़ी भी बना सकते हैं। पूड़ी भी काफ़ी अच्छी बनेगी और फटेगी नहीं, आप देखिएगा ये जब हम इसको फ्राई करेंगे तब ये बिल्कुल नहीं फटेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने गैस के ऊपर रख दिया है पेन और इसको हम सेक लेते हैं। जैसे जैसे नॉर्मल हम पराठा सेकते हैं ना, बस उसी तरह से मैं सेकूंगी। कम ऑयल में काफ़ी क्रिस्पी और काफ़ी टेस्टी पराठा बनता है मेथी का। तो बस ये देखिए एक साइड से पलट दिया है मैंने, सिक गया था तो। अब यहाँ पर हम लगाएंगे तेल या घी, जिससे भी आप सेकना चाहें, या फिर बटर, जिससे भी आप आ, जिसका भी टेस्ट आपको अच्छा लगता है उससे आप इसको फ्राई कर लीजिए, तल लीजिए, सेक लीजिए। तो यहाँ पर मैं सिर्फ ऑयल से इसको सेक रही हूँ, घी से नहीं सेक रही हूँ। तो यहाँ पर एक साइड से पक गया है, उसके बाद दूसरी साइड अपन तेल लगा के दोनों साइड से अच्छे से इसको सेक लेंगे। इसी तरह से मैं सारे पराठे बना लूँगी और देख रहे हैं ना आप कितना अच्छा बना है, कोई टेंशन नहीं है, फटने का भी डर नहीं है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो खाने में भी बहुत अच्छा है, तो बना के ज़रूर देखिएगा, ट्राई करिएगा एक बार। अभी मेथी का सीज़न आ रहा है तो अधिकतर मेथी के पराठे बनते ही हैं हर घर में, तो इस तरह से बनाएंगे तो आपको ईजी लगेगा बनाना। तो चलिए आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली में इस रेसिपी को शेयर कर दीजिएगा। तो फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।